मित्रों जय माता दी। आप देख रहे हैं Dharma Shiksha. Dharma Shiksha में रोज की तरह एक बार फिर से मैं हाजिर हूं आज का संपूर्ण राशिफल लेकर। यह संपूर्ण राशिफल है सोमवार यानी कि 21 फरवरी 2022 का। अगर आज के पंचांग की बात करें तो आज है विक्रम संवत 2078 फाल्गुन मास कृष्ण पक्ष की पंचमी तिथि। पंचमी तिथि आज शाम के सात बजकर इक्कीस मिनट तक रहने वाला है। तदुपरांत फिर षष्ठी तिथि आरंभ हो जाएगी। नक्षत्र चित्रा रहने वाला है आज दिन के तीन बजकर चौवन मिनट तक। तदुपरांत फिर स्वाति नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। व्रत त्योहार में ऐसा कुछ नहीं है। मित्रों, अगर आपको आज का पंचांग और भी विस्तार जानना है, एक एक मुहूर्तों के बारे में जानना है, तो डिस्क्रिप्शन में आज के पंचांग का लिंक दिया हुआ है, वहां जाकर आप आज का पंचांग विस्तार पूर्वक जान सकते हैं, एक एक मुहूर्तों के बारे में जान सकते हैं। आज के संपूर्ण राशिफल के वीडियो में हम जानने वाले हैं कुल 12 राशियों का आज का राशिफल। साथ ही हम जानेंगे आज का शुभ समय, अशुभ समय, दिशाशूल, शुभ खाद्य, राशि अनुसार कौन सा खाद्य पदार्थ शुभ रहेगा, राशि अनुसार कौन सा रंग शुभ रहेगा और लकी नंबर क्या रहने वाला है आपका राशि के अनुसार। तो वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहिए ताकि आपको संपूर्ण राशिफल की जानकारी मिल पाए। राशिफल का वीडियो पसंद आए, जानकारी अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। मित्रों, आज का संपूर्ण राशिफल आपको बताना आरंभ करूं उससे पहले आइए एक नजर डालें आज के ग्रहों की स्थिति पर, क्योंकि ग्रहों की स्थिति पर ही पूरा राशिफल निर्भर करता है। आज राहु वृष राशि में, चंद्रमा तुला राशि में, केतु वृश्चिक राशि में, मंगल शुक्र दोनों के साथ धनु राशि में, बुध शनि मकर राशि में है और सूर्य गुरु kumb राशि में है। तो इन्हीं सभी ग्रहों का मिलाद हाल आज के राशिफल में हम जानेंगे। तो आइए बात करेंगे पहली राशि मेष राशि की। मेष राशि में चंद्रमा आज सातवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप घर परिवार की स्थिति में सुधार लाने के आपके विचारों को आज समर्थन मिल सकता है। आपके रोजमर्रा के काम भी पूरे हो सकते हैं। तनाव से बाहर निकलने में आपको आज मदद भी मिल सकती है। आज आप दूसरों की मदद करेंगे। कुछ पुराने मामले आपके आज सुलझ सकते हैं। कुछ लोग आपकी भावनाओं से आज खेल भी सकते हैं, तो सावधान रहें। संतान के सुख में वृद्धि होगी। मित्रों का सहयोग भी आपको मिलेगा। बिना वजह वाले विवादों से बिल्कुल बचें। दिन भर में आपको कुछ अच्छे समाचार की प्राप्ति भी आज हो सकती है। कार्य क्षेत्र में आपका वर्चस्व बना रहेगा। दिन भर खुश रहेंगे और प्रसन्न भी रहेंगे। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो व्यापार में आज आपकी व्यस्तता बनी रहेगी। आर्थिक स्थिति आपकी बेहतर भी होगी। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है। कम मेहनत में भी ज्यादा सफलता की प्राप्ति आपको हो सकती है, तो मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिल्कुल ना रखें। स्वास्थ्य की बात करें तो पुराने रोग खत्म हो सकते हैं। स्वास्थ्य में भी सुधार होगा। दाएं हाथ या शरीर के किसी भी दाएं अंग में आज चोट लग सकती है, तो संभल कर रहें। प्रेम संबंध की बात करें, दाम्पत्य जीवन आपका सुखमय रहेगा। घर में खुशी का माहौल भी बना रहेगा। आज के अगर उड़द की दाल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग आसमानी रंग, लकी नंबर आज का सात रहेगा। बात करेंगे वृष राशि की। वृष राशि में चंद्रमा आज आठवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप बात आज आपकी सामाजिक महत्व के कार्यों में व्यस्तता बनी रहेगी। आज किसी अनचाहे व्यक्ति से आपकी मुलाकात संभव है, जिसके कारण आपका मूड भी खराब रह सकता है। खान पान में आपकी रुचि बढ़ेगी। आपको सलाह दी जाती है कि आज किसी भी मामले को हल्के में ना लें। कार्य क्षेत्र में आपको सफलता मिलेगी और लोग आपसे खुश भी रहेंगे। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो नौकरी और कार्य क्षेत्र में बदलाव हो सकता है। आय के साधनों में बढ़ोतरी होगी और खर्च भी आपका बढ़ेगा। बिजनेस पार्टनर की मदद से व्यापार में लाभ संभव है। मकान या भूमि संबंधित कार्यों में थोड़ी चिंता आपको आज रह सकती है। बात करेंगे विद्यार्थी की। विद्यार्थियों के लिए आज के दिन मेहनत भरा रह सकता है। ज्यादा मेहनत का आपको कम फल भी प्राप्त हो सकता है, तो मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिल्कुल ना रखें। स्वास्थ्य की बात करें तो आज के दिन थकान और आलस्य से परेशान रह सकते हैं। अपने आप को कम समय दे पाएंगे। अपने माता के स्वास्थ्य का आपको ध्यान रखना चाहिए। प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम प्रस्ताव आपके विफल हो सकते हैं। विवाद होने की संभावना बन रही है, तो प्यार के इजहार करने से आज बचें। आज के अंदर दही खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग हरा रंग, लकी नंबर चार रहेगा। बात करेंगे मिथुन राशि की। मिथुन राशि में चंद्रमा नौवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपकी योजनाएं सफल हो सकती है। दिन भर आप व्यस्त रहेंगे। आज अपना काम आप पूरी एकाग्रता के साथ भी कर पाएंगे। दोस्तों की तरफ से कुछ अच्छी खबर आपको मिल सकती है। संतान से सुख मिलेगा। पारिवारिक मामले में थोड़ी उलझन आपकी आज बढ़ सकती है। धैर्य में कमी आ सकती है। कार्य क्षेत्र में आपकी स्थिति में सुधार भी संभव है। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो व्यापार और निवेश में धन हानि की संभावना बन रही है, तो सलाह विचार करके ही कुछ कार्य करें। अचानक से धन लाभ की भी संभावना बन रही है, साथ ही आपके खर्च भी आज बढ़ सकते हैं। बात करेंगे विद्यार्थी की। आज विद्यार्थियों के आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होगी, जिससे लक्ष्य को प्राप्त करने में आपको आसानी भी होगी। स्वास्थ्य की बात करें, स्वास्थ्य आपका आज ठीक ठाक रहेगा, लेकिन अपने पिता के स्वास्थ्य का आपको ध्यान रखना चाहिए। प्रेम संबंध की बात करें तो अविवाहित लोगों को अपने प्रेम संबंध में आज सचेत रहने की जरूरत है। आपके प्रेम संबंध उजागर हो सकते हैं, साथ ही आपके पार्टनर का मूड भी खराब रह सकता है। जीवन साथी से आज हल्की नोकझोंक की संभावना बन रही है। आज के अंदर गेहूं से बनी हुई चीजें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग ऑरेंज कलर, लकी नंबर तीन रहने वाला है। बात करेंगे कर्क राशि की। कर्क राशि में चंद्रमा दसवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज किसी पर भी ज्यादा भरोसा करने से बचें। कार्य क्षेत्र में आपके अधिकारी आपसे प्रसन्न रहेंगे। आपके आत्मविश्वास में बढ़ोतरी भी होगी।
मकान, जमीन, जायदाद से संबंधित मामले आपके आज सुलझ सकते हैं। नए लोगों से दोस्ती भी हो सकती है। आज आपकी बोली गई बातों का गलत अर्थ भी निकाला जा सकता है, तो अपनी वाणी पे नियंत्रण रखें। जो भी बोलें सोच समझ कर ही बोलें। कहीं घूमने फिरने के योग भी आपके आज बन सकते हैं। बात करेंगे अब व्यापार और धन की। तो व्यापार में परिवर्तन की संभावना बन सकती है। कहीं निवेश करना चाहते हैं तो लोगों की सलाह निश्चित तौर पर लें। खर्च में आपकी बढ़ोतरी होगी, जिसके कारण आपको चिंता भी आज रह सकती है किसी प्रकार की। बात करेंगे विद्यार्थी की। विद्यार्थियों की रुचि आज पढ़ाई में बढ़ेगी, साथ ही इसके परिणाम भी अच्छे होंगे। स्वास्थ्य की बात करें, सिर और पेट संबंधी कुछ परेशानियां रह सकती है। अपने भोजन का ध्यान रखें। कोई पुरानी बीमारी आपको आज परेशान कर सकती है, तो अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखें। प्रेम संबंध की बात करें तो आज अपने जीवन साथी के प्रति सकारात्मक विचार रखें, उनकी भावनाओं का सम्मान करें। साथ ही आने वाले दिनों की महत्वपूर्ण कामों की योजनाएं उनके साथ शेयर जरूर करें, इससे आपके संबंध बेहतर होंगे। आज के अंदर चांदी के बर्तन में खीर खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग सुनहरा रंग, लकी नंबर उसका चार रहने वाला है। बात करेंगे सिंह राशि की। सिंह राशि में चंद्रमा आज ग्यारहवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप परिवार की कला सुधारने में आज आपको सफलता मिलेगी। पुराने विवाद और परेशानियां खत्म हो सकते हैं। सोचे हुए काम पूरे होंगे। किस्मत का साथ मिलेगा। कुछ लोगों के साथ आपके मनमुटाव हो सकते हैं, जिसके कारण आप चिंतित भी रहेंगे। आज अपने वाहन को सावधानी पूर्वक और नियंत्रण में चलाएं। दुर्घटना के योग बन रहे हैं तो आपको थोड़ा संभल कर रहना होगा। व्यापार और धन की बात करें तो आज व्यापार के मामले में कोई भी फैसला जल्दबाजी में ना लें। आज आपके ज्यादातर शौक पूरे होंगे। खरीदारी के योग आपके लिए बन रहे हैं, जिसके कारण आपका खर्च भी आज बढ़ता हुआ दिख रहा है। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों की मेहनत सफल रहेगी, तो मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिल्कुल ना रखें। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपके स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव आ सकता है। थकान और आलस्य भी बना रहेगा। मन में थोड़ी चिड़चिड़ापन भी रह सकती है। प्रेम संबंध की बात करें तो आज जीवन साथी से कोई उपहार आपको मिल सकता है। आपके प्रेम संबंध मजबूत होंगे। पति पत्नी के बीच अच्छी समझ भी बनी रहेगी। आज के दिन बेसन से बनी हुई चीजें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग खाकी कलर, लकी नंबर रहने वाला आज का छह। बात करेंगे अब कन्या राशि की। कन्या राशि में चंद्रमा बारहवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपका मन सामाजिक कार्यों में लगा रहेगा। परिवारजनों का स्नेह आप पर बना रहेगा। लंबी यात्रा के योग भी बन सकते हैं। यात्रा आपकी शुभ रहने वाली है। कार्य क्षेत्र में अधिकारी आपसे प्रसन्न रहेंगे। रुके हुए फंसे हुए कार्य आपके पूरे हो सकते हैं। वाणी पे अपने नियंत्रण रखें। ज्यादा आत्मविश्वास में तो बिल्कुल भी ना पड़ें, काम इससे आपके बिगड़ सकते हैं।
आज आपको अपनी बातें किसी से शेयर करने का मन करेगा, लेकिन बातें शेयर करने के लिए व्यक्ति का चुनाव सोच समझ कर ही करें। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो पैसे कमाने के नए मौके आपको मिलेंगे, साथ ही खर्च की अधिकता भी रहेगी। आज विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों को सफलता प्राप्त करने के लिए ज्यादा मेहनत करना पड़ेगा, लेकिन जो विद्यार्थी मेहनत करेंगे उन्हें सफलता की प्राप्ति भी जरूर होगी। स्वास्थ्य की बात करें, स्वास्थ्य के मामले में आज सावधानी बरतें। मौसमी बीमारियां आपको परेशान आज कर सकती है, तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। प्रेम संबंध की बात करें तो अपने जीवन साथी का रवैया आपको परेशान कर सकता है। शादीशुदा लोगों को आज सावधान रहने की जरूरत है। आज के दिन अगर दही खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग हरा रंग, लकी नंबर आज का रहने वाला तीन। बात करेंगे अब तुला राशि की। तुला राशि में चंद्रमा प्रथम स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपको आपके भाइयों और मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा। काम धंधा बढ़ाने के लिए जो भी मेहनत आपने अपने पिछले दिनों में किया होगा उसका फल आपको मिलेगा। आपके सोचे हुए कार्य भी पूरे हो सकते हैं। अपने आक्रामक रवैये की वजह से आप थोड़े परेशान भी रह सकते हैं। आज किसी से कर्ज बिल्कुल ना लें। नौकरी करने वाले जातकों को अपने सीनियर अधिकारियों से आज संबंध बिगड़ सकते हैं, तो इसमें सावधानी भी बरतें। व्यापार और धन की बात करें तो आपकी आय में बढ़ोतरी होगी। व्यापारियों के लिए आज के दिन अच्छा रहेगा। आज कहीं निवेश करना आपके लिए लाभदायक सिद्ध हो सकता है, लेकिन निवेश सोच समझकर ही करें। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए सफलता के योग बन रहे हैं। मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिल्कुल ना रखें। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपको गैस और एसिडिटी का सामना करना पड़ सकता है, तो अपने भोजन पर ध्यान दें और परहेज भी करें। प्रेम संबंध की बात करें, जीवन साथी से सम्मान आपको मिल सकता है। दाम्पत्य जीवन आपका मधुर रहेगा और विवाहित प्रेमियों के लिए भी आज के दिन अच्छा रहने वाला है। आज के दिन अगर अरहर की दाल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग sea green colour, lucky number सात रहने वाला है। बात करेंगे वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि में चंद्रमा दूसरे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपको नजदीकी दोस्तों और प्रेमी जनों से मदद मिल सकती है। किसी अनुभवी लोग की सलाह लेंगे तो आपको सफलता कार्यों में मिलेगी। आज आपकी उत्सुकता कई नई चीजें सिखा सकती है, लेकिन अपने गुस्से पर भी नियंत्रण रखें। आज आप आत्मविश्वास से परिपूर्ण रहेंगे, परंतु आय में कमी और खर्चों में अधिकता से चिंतित भी रहेंगे। अपनी काबिलियत पर भरोसा रखें, सब ठीक हो जाएगा। समाज में आपको मान सम्मान की प्राप्ति भी आने वाले दिनों में होने वाली है। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो व्यापार करने वाले जातक आज आय में कमी महसूस कर सकते हैं। व्यापारी जन अपने फैसले जल्दबाजी में ना लें, आपकी खर्च भी आज बढ़ेगी। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों का मह-, की का मन पढ़ाई में लगेगा और उनको सफलता भी मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें, थकान हो सकती है, नींद में कमी आ सकती है, पुराने रोग आपको आज परेशान कर सकते हैं, तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान जरूर रखें। प्रेम संबंध की बात करें, दाम्पत्य जीवन की खुशियां बढ़ सकती है। प्रेमियों के लिए भी आज के दिन अच्छा रहने वाला है। अनुकूल नतीजे मिलने के योग भी बन रहे हैं। अविवाहित जातकों के लिए आज विवाह के प्रस्ताव आ सकते हैं। आज का बनाया हुआ योजना आपको आने वाले दिनों में सफलता की प्राप्ति करा सकता है। आज के अगर लोहे के बर्तन में कुछ खाना पकाते हैं, खाना खाते हैं तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग सुनहरा रंग, लकी नंबर रहने वाला आज का चार। बात करेंगे अब धनु राशि की। धनु राशि में चंद्रमा तीसरे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज जीवन का कोई भी बड़ा फैसला लेने से बचें। अगर जरूरी हो तो कुछ लोगों से सलाह करके ही बड़ा फैसला लें। कामकाज में आपको सफलता मिलेगी। कोई पुराना दोस्त आपको मिल सकता है। आपके संतान को कष्ट हो सकता है तो उसका ध्यान रखें। किसी मित्र से आपकी अनबन हो सकती है तो अपनी वाणी पे नियंत्रण आप जरूर रखें। परिवार के साथ किसी धार्मिक यात्रा पे जाने के योग बन सकते हैं। भगवान के प्रति आपकी आस्था बढ़ेगी। व्यापार और धन की बात करें तो किसी प्रियजन की मदद से आपके व्यापार में वृद्धि हो सकती है। माता पिता से भी आर्थिक सहयोग आपको मिल सकता है। आज कहीं अगर आप निवेश करेंगे तो फायदे में रहेंगे। व्यापार में नए अनुबंध हो सकते हैं। कुल मिलाकर आपका आर्थिक पक्ष आज बेहतर भी रहेगा। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थी आज पढ़ाई को लेकर थोड़े चिंतित और निराश रह सकते हैं, लेकिन आपको चिंता और निराशा से निकलकर अपनी पढ़ाई में मेहनत करना होगा, सफलता तभी मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें, गले या मुंह से संबंधित कुछ परेशानियां रह सकती है तो अपना ध्यान रखें। प्रेम संबंध की बात करें, प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन बढ़िया रहने वाला है। जीवन साथी आज आपकी कई प्रकार की इच्छाओं की पूर्ति करेंगे। वैवाहिक जीवन में समरसता आपकी बनी रहेगी। आज के दिन चने की दाल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग ब्राउन कलर, लकी नंबर छह रहेगा। बात करेंगे मकर राशि की। मकर राशि में चंद्रमा चौथे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपको कुछ फंसे हुए कार्यों को निपटाने में सफलता की प्राप्ति होगी। आज आपके लिए बहुत अच्छा दिन है। बहुत सारे कार्यों को आप खत्म करने में आप सफलता प्राप्त कर पाएंगे। अपने काम को लेकर अगर संकोच में नहीं रहते हैं आज, तो आपको उसमें फायदा हो सकता है। आज हो सकता है आपको अपना प्रभाव जमाने के लिए कहीं पर झूठ का भी सहारा लेना पड़े। आज आप अपने बच्चों की पढ़ाई में भी रुचि ले सकते हैं। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो आज कहीं भी धन निवेश करने से बचें, हानि हो सकती है आपको। आज आपके पैसे ज्यादा खर्च हो सकते हैं। लापरवाही और संकोच में ना पड़ें, इससे आपको आपके कैरियर में हानि होगी। अपने व्यापार में अगर योजनाबद्ध तरीके से आगे बढ़ेंगे तो आपको फायदा भी होगा। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन अनुकूल रहने वाला है। मेहनत ज्यादा करना पड़ सकता है, लेकिन मेहनत करेंगे तो सफलता भी मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपको सिर में दर्द रह सकता है, साथ ही कफ का सामना भी करना पड़ सकता है, तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। ठंडी चीजें खाने से बिल्कुल बचें। प्रेम संबंध की बात करें तो आज आपका वैवाहिक जीवन सुखमय रहेगा, लेकिन जीवन साथी के स्वास्थ्य का ध्यान रखें। अविवाहित लोगों को प्रेम संबंध में सफलता मिलने के योग बन रहे हैं। प्यार के इजहार करने के लिए आज के दिन अच्छा रहेगा। आज के दिन अगर बेसन से बनी हुई चीजें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग नीला रंग, लकी नंबर आठ रहने वाला है। बात करेंगे kumb राशि की। kumb राशि में चंद्रमा पांचवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप निजी और कामकाजी जीवन में कुछ अच्छे बदलाव के संकेत मिल सकते हैं। नौकरी और कारोबार में आपको अपने व्यवहार को और भी अच्छा करने की जरूरत है।
अचानक से कहीं यात्रा पर जाने के योग बन सकते हैं। कामकाज में सफलता मिल सकती है। ऑफिस में या फील्ड में ज्यादा समय देना पड़ सकता है। आज कुछ नकारात्मक सोच आ सकती है, तो नकारात्मक सोचों से बचें, इससे आपके काम बाधित हो सकते हैं। व्यापार और धन की बात करें तो भौतिक सुख सुविधा वाली चीजों में बढ़ोतरी होगी। व्यापार में मुनाफा होगा, साथ ही नौकरी के लिए भी अनुकूल स्थिति बनी रहेगी। अपने व्यापार में वृद्धि आप कर पाएंगे। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों को आज ज्यादा मेहनत करना पड़ सकता है। मेहनत करेंगे तो उसका फल भी आपको मिलेगा। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव के योग बन रहे हैं, लेकिन भोजन संबंधी अगर दिक्कतें हैं तो वो खत्म भी होंगे। प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंधों में आज उतार चढ़ाव आ सकते हैं। जीवन साथी की मदद और प्यार आपको मिलेगा, लेकिन जीवन साथी से वाद विवाद में ना पड़े, लड़ाई झगड़े भी आपके आज हो सकते हैं। आज के दिन चने की दाल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग महरून रंग, लकी नंबर दो रहेगा। बात करेंगे मीन राशि की। मीन राशि में चंद्रमा आज छठे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज अगर आप कोई कार्य आरंभ करेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी। दूसरों की मदद करते हैं तो उसका फायदा भी आपको कहीं ना कहीं मिलेगा। कुछ क्षेत्रों में नई शुरुआत भी हो सकती है। किसी प्रकार के धार्मिक कार्य करने के योग भी बन सकते हैं। परिवार की सुख सुविधाओं का विस्तार संभव है। संतान के तरफ से थोड़ी चिंता आपको आज रह सकती है, खास करके संतान की गतिविधियों से। वाद विवाद हो सकते हैं, तो किसी से ऐसी स्थिति ना आने दें, विवादों से तो बिल्कुल बचें। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो व्यापार में नया कार्य आरंभ कर सकते हैं, लेकिन नया कार्य आरंभ करने से पहले वीडियो के अंत में जरूर जान लें आज का शुभ समय क्या है। शुभ समय में ही नया कार्य आरंभ करें ताकि आपको सफलता की प्राप्ति निश्चित तौर पर हो। निवेश करने में आज अचानक से फैसले ले सकते हैं। पैसे के लेन देन में आपको किसी के झूठ के कारण आज नुकसान हो सकता है। कोई अटका हुआ धन भी प्राप्त हो सकता है। व्यापारिक यात्रा के योग भी बन सकते हैं। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन बढ़िया रहने वाला है। मेहनत करें, सफलता की प्राप्ति आपको निश्चित तौर पर होगी। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य आपका अच्छा रहने वाला है। सुबह सुबह अंकुरित अनाज खाएं, इससे आपका पेट साफ रहेगा और स्वस्थ भी रहेंगे। प्रेम संबंध की बात करें, जीवन साथी का सहयोग प्राप्त होगा। जीवन साथी आपके भावनाओं का सम्मान भी करेंगे। आज के इन चांदी के बर्तन में खीर खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग ऑरेंज कलर, लकी नंबर बारह रहने वाला है। तो मित्रों ये तो था आज के बारह राशि का राशिफल। अब जान लेते हैं आज का शुभ समय। आज का शुभ समय यानी कि गुलिक काल रहने वाला है दिन के दो बजे से लेकर तीन बजकर पच्चीस मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य आरंभ करेंगे तो उसमें आपको सफलता हाथ लगेगी। आज का अशुभ समय यानी कि राहु काल रहने वाला है सुबह के आठ बजकर उन्नीस मिनट से लेकर नौ बजकर चौवालीस मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य आरंभ करने से बिल्कुल बचें, इसमें आपको असफलता हाथ लग सकती है। दिशाशूल आज पूर्व दिशा में है। पूर्व दिशा में किसी भी खास प्रयोजन से यात्रा ना करें, यहाँ पर आपको नुकसान हो सकता है। और आज का शुभ खाद्य कुछ नहीं है क्योंकि आज सोमवार है। आज दर्पण देखकर यात्रा आरंभ करेंगे तो आपके कार्य बनेंगे। तो मित्रों यहाँ पे मैंने आपको आज का संपूर्ण राशिफल बताया। कल के संपूर्ण राशिफल के लिए जुड़े रहें Dharma Shiksha के साथ और देखते रहिए Dharma Shiksha. जय माता दी।